क्या आप इन सभी hindi verbs के english मीनिंग जानते हैं? अगर नहीं तो इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिए। अंग्रेजी के सबसे महत्वपूर्ण 20 verbs in english सीखेंगे, जिसे पेश करना, कम अप विद, फल मिलना, पे ऑफ, खराब होना, कम डाउन, मृत्यु हो जाना, पास अवे, दिमाग में आना, कम टू समथिंग, बाहर आना, कम आउट, पास से गुजरना, पास बाय। ऐसे कई सारे verbs इस वीडियो में सीखेंगे जो स्पोकन english के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। पहला है फिगर आउट। फिगर आउट का hindi मतलब है समझना। जब भी कोई भी चीज समझते हैं, कोई चैप्टर समझना, कोई समस्या समझना, कोई भी चीज समझना, वहां पर फिगर आउट का प्रयोग करेंगे। चलो यह चैप्टर समझते हैं। Let's figure out this chapter. Let's figure out this chapter. चलो यह चैप्टर समझते हैं। जब ग्रुप में होते हैं फ्रेंड्स के साथ तो उसमें आप प्रयोग कर सकते हैं। मैं वो किताब नहीं समझा। It's very difficult. I didn't figure out that book. तो आप प्रयोग करेंगे I didn't figure out that book. मैं वो किताब नहीं समझा, नहीं समझ पाया। I couldn't figure out that book, ऐसे भी आप बोल सकते हैं। Let down मतलब निराश करना, डिसअपॉइंट करना। जैसे मैं अपने भाई को निराश नहीं होने दूंगा। I will not let my brother down. वो पैसे नहीं पाकर निराश हो गया। He got let down, वो निराश हो गया, not having money, पैसे नहीं पाकर। इससे आप बोलेंगे। हैंग ऑन मतलब है इंतजार करना। जहां पर आप किसी का वेट करते हैं वहां पर आप प्रयोग करेंगे। इंतजार करो, मैं तुरंत आ रहा हूं। Hang on, I am coming soon. बाहर इंतजार करो, रवि ऑफिस से आएगा। Hang on out, Ravi will come from office. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हैंग ऑन का मतलब है इंतजार करना, और ये हैंग वर्ब है तो टेंस के अनुसार बदलने की भी संभावना है। जैसा भी टेंस होगा उसके अनुसार वर्ब के फॉर्म्स आएंगे। पैचअप। पैचअप का मतलब है बहस बंद करके फिर से दोस्ती करना। जैसे किसी के साथ मनमुटाव हो गया तो उस वो आर्ग्यूमेंट को छोड़कर, उस बहस को छोड़कर फिर से दोस्ती करना, फिर से साथ आना, वहां पर आप पैचअप का प्रयोग करते हैं। इससे वो फिर से दोस्ती करना चाहता है। He wants to patch up with me, वो फिर से मुझसे दोस्ती करना चाहता है। सुमन रवि से फिर से दोस्ती करना चाहता है, फिर भी उसे रुचि नहीं है। Though Suman wants to patch up with Ravi, Suman Ravi से पैचअप करना चाहता है, दोस्ती करना चाहता है, उसे रुचि नहीं है, he is not interested, तो इसे आप प्रयोग करेंगे। स्टैंड बाय मतलब साथ देना, किसी का सपोर्ट करना, हेल्प करना, वहां पर आप प्रयोग करते हैं असिस्ट करना। Subject stand by plus object आएगा, जैसे चाहे कुछ भी हो मैं तुम्हारा साथ दूंगा, मैं तुम्हारे साथ रहूंगा। I will stand by you come what may. Come what may का मतलब है चाहे जो हो या चाहे कुछ भी हो। I will stand by you, मैं तुम्हारा साथ रहूंगा। रवि ने हर पल मेरा साथ दिया, Ravi stood me every moment. तो यहाँ पर स्टूड बाय मी भी आप करेंगे, क्योंकि स्टूड के बाद स्टैंड का वे टू स्टूड हो गया, क्योंकि टेंस के अनुसार ये बदल गया। मेस अप, मेस अप का मतलब है खराब कर देना। जैसे कि आप कोई खाना बनाते हैं, खाना पकाते हैं तो खाना पकाने, खाना पकाना आप खराब कर देते हैं, या फिर कोई आप ड्राइंग कर रहे हैं तो वो खराब कर दिए, मतलब कुछ भी आप खराब करने के सेंस में मेसअप का प्रयोग करेंगे। उसने पिज्जा खराब कर दिया, ही मेस्ड अप पिज्जा। सुमन ने किताब बर्बाद कर दिया है, मतलब चीर फाड़ के बराबर कर दिया है। Suman has messed up the book. यहाँ पर ये मेस वर्ब है तो टेंस के अनुसार बदल गया है। कम अप विद मतलब है कोई चीज पेश करना, सम्मुख रखना या कुछ बनाना। इसे वो बहुत अच्छा विचार के साथ आया, मतलब अच्छे विचार को उसने पेश किया। He came up with a very good idea. तुम हमेशा रुचिकर विचारों के साथ आते हो। You always come, you always come up with interesting ideas every time. यहाँ पर आप देखिए कम अप विद मतलब है कि पेश करना, कोई भी चीज है क्या पेश हो रहा है तो इंटरेस्टिंग आइडिया पेश हो रहा है, यहाँ पर वेरी गुड आइडिया पेश हो रहा है, तो इससे आप प्रयोग करेंगे। कम ऑन, कम ऑन का मतलब है जल्दी करने या और मेहनत करने को कहना। जैसे कि आप कहीं जा रहे हो तो आप बोलते हैं कम ऑन जल्दी करो, चलो जल्दी चलेंगे नहीं तो ट्रेन छूट जाएगा। या फिर कोई मेहनत कर रहा है, आप बोलते हैं कि कम ऑन वर्क फास्ट, जल्दी से काम करो, तो वहां पर आप इससे प्रयोग करेंगे। एग्जाम्पल देखिए, अरे आप अंग्रेजी सीख सकते हो, आप किसी को एकदम कॉम्प्लीमेंट दे रहे हो कि आप ये कर सकते हो, इट्स टू ईजी, तो आप बोलेंगे come on you can learn english. जल्दी करो, हमारे पास ज्यादा समय नहीं है, come on, come on we don't have more time, तो इससे आप प्रयोग करेंगे। I hope you are getting this.
Feel down, feel down का मतलब है दुखी महसूस करना। मैं दुखी महसूस कर रहा हूं क्योंकि मैं तुमसे मिलने नहीं आ पाऊंगा। I am feeling down as I will not be able to come to meet you. यहाँ पर देखिए, कोई काम कर नहीं पाऊंगा तो I will not be able to V one plus object. यहाँ पर टू we one के बाद भी यहाँ पर टू we one आ गया है एक इन्फिनेटिव के रूप में, इससे आप प्रयोग करेंगे। मैंने उसकी मृत्यु की खबर सुनकर दुखी महसूस किया। I felt down after hearing the news of his death. यहाँ पर देखिए I felt down मतलब मैं दुखी महसूस किया। कम बैक, कम बैक का मतलब है वापस करना, जैसे वो अपने घर वापस आ गया। He has come back to his home, वो अपने घर वापस आ गया है। वापस करना, वापस कोई काम करना। रवि वापस दुकान आ गया। Ravi come back, Ravi came back to the shop. Ravi वापस दुकान पर आ गया, लंच के लिए गया था फिर वापस आ गया। पे ऑफ, पे ऑफ का मतलब है फल मिलना, रिजल्ट मिलना। जैसे मेरा कड़ी मेहनत का पक्का फल मिलेगा। My hard work will pay off for sure. For sure का मतलब है पक्का, निश्चित रूप से। टीम वर्क का फल मिला, हम लोगों ने कड़ी मेहनत किया था, एक साथ टीम ने किया था तो उसका रिजल्ट मिला, तो टीम वर्क पेड ऑफ। तो यहाँ पर पे का we to paid हो जाएगा। कम आउट, कम आउट का मतलब है बाहर आना, जिससे वो मेन गेट से बाहर आया। He came out from the main gate. Ravi मुझसे मिलने स्कूल से बाहर आया। Ravi came out from school to meet me. To meet me means मुझसे मिलने के लिए। यहाँ पर जो टू है इसका मतलब है के लिए का ऐसा मीनिंग है। पास अवे मतलब मृत्यु हो जाना, किसी का डेथ हो जाना। जैसे मेरा कुत्ता का मृत्यु हो गया। My dog passed away. Rohan का पिछले महीने मृत्यु हो गया। Rohan passed away last month. तो इससे आप प्रयोग करते हैं। होल्ड आउट मतलब है सरवाइव करना। इससे बिना भोजन के कोई कितना सरवाइव कर सकता है, कितना दिन सरवाइव कर सकता है। How long can someone hold out without food. Hold out का मतलब सरवाइव करना।
तुम्हें बुरे समय में सरवाइव करना चाहिए, एडजस्ट करना चाहिए, कंप्रोमाइज करना चाहिए, किसी तरीके से अपना मतलब कि दिनचर्या बिताना चाहिए, काम धंधा करना चाहिए। You should hold out in bad times, तो इससे आप प्रयोग करेंगे। कम टू समवन मतलब दिमाग में आना, जैसे उत्तर मेरे दिमाग में आया। The answer came to me, वो चीज मुझे अभी याद आया। That thing came to me, यहाँ पर मी से मतलब है कैम टू मी या कम टू मी का मतलब है दिमाग में कोई भी चीज आना, पहले आप फॉरगेट कर गए थे और अभी आपको याद आ गया, तो वहां पर आप प्रयोग करेंगे। लुक अराउंड मतलब आसपास किसी चीजों को ढूंढना या किसी व्यक्ति को ढूंढना। मैं तुम्हें आसपास ढूंढ रहा था। I was looking around you, कहीं आसपास ढूंढो। Look around somewhere, look around somewhere, कहीं आसपास ढूंढो। कम डाउन विद मतलब तबीयत खराब होना, मुझे बुखार हो गया था। I came down with a fever. Rohan को फ्लू हो गया था और वो ऑफिस नहीं जा पाया। Rohan came down with the flu and couldn't go to office. Go on मतलब बोलना जारी रखना, किसी काम को करना, इसे बोलना जारी रखना, अपना भाषण जारी रखो। Go on with your speech, go on जारी रखो, विद योर स्पीच अपने भाषण को। बोलते रहो, मैं सुन रहा हूँ। Go on I am listening, तो आप बोल सकते हैं कोई काम बोलना जारी रखना, तो बोलना जारी रखना मतलब गो ऑन। इसे आप बोलते हैं एडमिशन इज गोइंग ऑन, यहाँ पर गो ऑन का मतलब है कंटिन्यू है, वो लगातार चल रहा है। पास बाय मतलब पास से गुजरना, बगल से गुजरना। रवि बाजार से रोज गुजरता है क्योंकि उसका रास्ता ही वही है, तो Ravi passes by the market. अब यहाँ पर रोज है तो रोज के लिए अंग्रेजी में आप लिखेंगे डेली। मैं स्कूल से होकर गुजरा, I passed by the school, school से होकर गुजरा, उसके बगल से रोड है उधर से आया। कम आफ्टर मतलब पीछा करना, मेरा पीछा मत करो। Don't come after me, मैंने उसका पीछा नहीं किया। I didn't come after him, तो इससे आप प्रयोग करते हैं। So guys, thanks for watching, that's all for today.